हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Activated Sludge Process। तो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बना रखा है, आप अगर देखेंगे इस डायग्राम में मैंने इस पूरे प्रोसेस की flowsheet बनाई हुई है। बट इस डायग्राम को एक्सप्लेन करने से पहले मैं कुछ टर्म्स हैं जो आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी। तो सबसे पहले हम इस प्रोसेस की अगर बात करें तो ये जो हमारा प्रोसेस है ये एक तरीके का एरोबिक बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन का प्रोसेस है। अब बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन जो होता है उसमें बेसिकली जितने भी हमारे बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर होते हैं उन सारे बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन होता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। मतलब जितने भी हमारे बायोडिग्रेडेबल, मैं थोड़ा शॉर्ट में लिखूंगी, O M means organic matter, right, ये सारे के सारे हमारे डिकम्पोज हो जाते हैं, मतलब ये सारे सारे ऑक्सीडाइज हो जाते हैं इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। किसकी हेल्प से? बाय एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। अगर मैं ओ एम लिख रही हूँ इसका मतलब ऑर्गेनिक मैटर है, एम ओ लिखूंगी तो इसका मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। तो बेसिकली एरोबिक बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन में ये होता है कि जितने भी बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर हैं वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में डिकम्पोज होते हैं by aerobic micro organism, right. तो ये जो प्रोसेस है Activated Sludge Process, ये हमारा इसी प्रिंसिपल पे काम करता है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो इस प्रोसेस के बारे में इंपॉर्टेंट है वो ये है, ये एक तरीके का सस्पेंडेड ग्रोथ सिस्टम है। अब सस्पेंडेड ग्रोथ ट्रीटमेंट सिस्टम का हो या सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस या सिस्टम कुछ भी बोलो, तो यहाँ पे ये हमारा एक सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस है। अब सस्पेंडेड ग्रोथ का मतलब ये होता है कि जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं, राइट, हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही हमारे ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज कराते हैं। तो अगर हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म सस्पेंशन में हैं, राइट, मतलब हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मूव कर रहे हैं in waste water, W W मतलब वेस्ट वाटर, तो वो प्रोसेस हो जाएगा सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस, क्योंकि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ हो रही है, ठीक है, वो किस उसमें हो रही है, सस्पेंशन में हो रही है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म मूव करते रहेंगे और मूव करते करते ही उनकी ग्रोथ भी होती जाएगी। तो ये प्रोसेस कहलाता है हमारा सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस। और यही सेम जो प्रोसेस है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ का, वो Activated Sludge Process में इंक्लूड होता है या इन्वॉल्व होता है। इसलिए Activated Sludge Process हमारा एक सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस भी कहलाता है, ठीक है। अभी डायग्राम में और चीज़ आपको क्लियर होगी। तो ये हो गया इसके प्रोसेस के बारे में दो इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखने हैं। अब हम आगे चलते हैं, अपने डायग्राम की तरफ आते हैं। तो अब आप देखिए यहाँ पर मैंने अपने पहले लेक्चर्स में आपको flowsheet बताई हुई है कि primary treatment, preliminary treatment, secondary treatment होता है। तो बेसिकली जो आपका Activated Sludge Process है वो आपका एक टाइप का सेकेंडरी ट्रीटमेंट है, ठीक है। प्रिलिमिनरी, प्राइमरी, सेकेंडरी होता है। तो ये जो भी आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये aeration tank और ये जो आपका सस-, सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक और ये aeration tank जो है ये दोनों आपके सेकेंडरी ट्रीटमेंट में आते हैं, ठीक है। और सेकेंडरी ट्रीटमेंट जो हमारा होता है वो होता है हमारा बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, ठीक है। तो एक पॉइंट ये भी आप इसमें कंसिडर कर सकते हैं कि जो हमारा Activated Sludge Process है वो हमारा एक तरीके का सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है वेस्ट वाटर का, ठीक है। अब हम डायग्राम पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे पहले तो देखो कितने यूनिट्स हैं Activated Sludge Process में। तो Activated Sludge Process में दो यूनिट्स हैं, एक हमारा aeration tank हो गया और दूसरा हमारा हो गया सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक। अब प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो sewage है वो हमारी, अ, प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से आएगी। इसके पहले हमारा प्राइमरी सेडिमेंटेशन हो रहा होगा, उस प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से हमारा वेस्ट वाटर या एफ्लुएंट कह लो यहाँ पे एंटर करेगा इस पॉइंट से हमारे इस aeration tank में, ठीक है। तो ये जब sewage यहाँ से एंटर होगा, ठीक, तो ये आप जो ब्लू देख रहे हो ये हमारा sewage है, और ये जो आप येलो येलो पॉइंट देख रहे हो ये है हमारा बायोमास। तो इस टैंक में बेसिकली होता ये है कि इस टैंक में हम तीन चीज़ों को मिक्स करते हैं। पहला हमारा ये जो sewage यहाँ से आ रही है, दूसरा हमारा ये जो बायोमास है, और तीसरा हमारी ये जो एयर एंटर होगी। यानी इस टैंक में हमारी तीन चीज़ों को प्रॉपरली मिक्स किया जाता है। पहला जो वेस्ट वाटर आया हमारे पीएसटी से, दूसरा जो हमारा बायोमास है जो ऑलरेडी उस टैंक में प्रेजेंट था, और तीसरा एयर जिसको हम प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो प्राइमरी से आया सेडिमेंटेशन टैंक से, ये ऑलरेडी प्रेजेंट था और एयर हमने ऐड कर दी। इन तीनों को जो है इस aeration tank में प्रॉपरली मिक्स किया जाता है, ठीक है। इन तीनों का मिक्सचर बना लिया जाता है। आप देखो इसीलिए यहाँ पे रोटेशन का साइन है क्योंकि ये बराबर मिक्स किया जा रहा है, और जब किसी चीज़ को हम बराबर मिक्स करेंगे तो वो कभी भी सेटल डाउन नहीं हो सकते, वो बराबर हमारे किस में रहेंगे, मोशन में। इसलिए ये सारे जो पार्टिकल्स हैं, ये आप देख रहे हो बायोमास, ये सब के सब क्या होंगे, मोशन में होंगे, ठीक। अब हमने टर्म यूज़ किया है बायोमास, तो पहले आप ये समझ लो कि बायोमास होता क्या है। तो बेसिकली जो बायोमास है हम उसको चाहे बायोमास कहें चाहे हम उसको Activated Sludge बोलें, दोनों का मतलब होगा सेम, ठीक है। अब देखिए आप Activated Sludge और बायोमास, तो यहाँ पे जो बायोमास है इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी हमारे एक्टिव माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, coated around sludge, coated around sludge, वो हमारा कहलाएगा बायोमास। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका एक ये डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है, तो इसके ऊपर जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आकर के चिपके होंगे ये सारा का सारा तुम्हारा क्या कहलाएगा, टोटल कॉम्बिनेशन बायोमास, ठीक। अब ये जो बायोमास है यहाँ पे देखो ये जितने भी डिकम्पोजिशन हो जाएगा ऑर्गेनिक मैटर का, इस डिकम्पोजिशन के बाद जो यहाँ पे हमारे नीचे इकट्ठा हुआ है मटीरियल वो होता है हमारा स्लज, ठीक है। अब इस स्लज को हम Activated Sludge इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हैं जो भी जिंदा हैं, एक्टिव हैं, इसलिए इसको Activated Sludge बोल दिया। और यही Activated Sludge होती है तुम्हारी बायोमास। तो बायोमास का मतलब क्या हुआ? Activated Sludge जिसमें हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अटैच होते हैं स्लज के आसपास, जो भी हमारे सॉलिड्स हैं उसके आसपास हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैच होंगे। तो ये बायोमास हमारी यहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट होती है, sewage में जाकर के मिक्स होती है और सस्पेंशन में ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं और ग्रो करने के साथ साथ वो हमारे ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज भी करते चले जाते हैं। ये जो प्रोसेस है हमारा मिक्स, मिक्सिंग, मिक्सिंग का या जो भी प्रोसेस हो रहा है उसका जो ड्यूरेशन होता है वो होता है चार से आठ घंटे, यानी ये जो मिक्सिंग चलेगी वो चार से आठ घंटे के लिए चलेगी। एक बार ये हमारा फुल डिकम्पोज हो गया, फिर हम यहाँ से अपनी वेस्ट वाटर को जो कि डिकम्पोज हो चुका है उसको आगे भेज देंगे। अब डिकम्पोजिशन के बाद उस वेस्ट वाटर में एक तो हमारा जो भी, अ, डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर है वो है, दूसरा हमारा पानी है। तो दो चीज़ें होंगी, एक होगा डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर और एक होगा हमारा पानी। तो ये यहाँ पर आ जाएगा सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में। जब हम सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में करीब सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक का यहाँ पे जो डिटेंशन टाइम होता है वो डेढ़ से दो घंटे का होता है। तो जब हम इसे डेढ़ से दो घंटे के लिए इस टैंक में छोड़ देंगे तो पानी अलग हो जाएगा, आप देख सकते हैं, और नीचे सॉलिड्स हमारे अलग से डिपॉजिट हो गए। तो ये जो सॉलिड डिपॉजिट हुआ ये आपका डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर है और इस डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर में हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हैं, इसलिए इसको बोलते हैं Activated Sludge, राइट। तो अगर Activated Sludge को डिफाइन करना होगा तो आप सिंपल कह सकते हो it is a decomposed organic matter containing active micro organism, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक्टिव स्लज। अब ये जितना भी एक्टिव स्लज है ये यहाँ से वापस टैंक को खाली करेंगे तो इसमें से कुछ पोर्शन हम वापस भेजेंगे अपने aeration tank में। आप देख सकते हैं यहाँ से कुछ पोर्शन होता हुआ वापस से aeration tank में जाएगा और ये कहलाता है रिटर्न्ड स्लज, ठीक है। कुछ पोर्शन हम इसमें नीचे भेज देंगे जो कि आगे चला जाएगा, जिसको हम कहते हैं एक्सेस स्लज, और ये स्लज डाइजेशन प्लांट में चला जाता है। स्लज डाइजेशन एक अलग से यूनिट है, वो, अ, आपको अलग से देखने को मिलेगा flowsheet. फिलहाल ये याद रखिएगा, Activated Sludge जो नीचे टैंक में जमा हुई उसे खाली करना है, कुछ पोर्शन हमने वापस भेज देना है aeration tank में और कुछ पोर्शन हमने स्लज डाइजेशन के लिए अलग से भेज देना है। तो ये जो रिटर्न होकर के गया aeration tank में उसको बोलते हैं रिटर्न स्लज, और ये इस डिकम्पोजिशन के प्रोसेस को एक्सेलरेट करता है या बढ़ा देता है क्योंकि इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे प्रेजेंट हैं जो हेल्प करेंगे डिकम्पोजिशन में, ठीक है। तो ये हमारा प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो जाता है इस तरीके से, और एंड में जितना भी वेस्ट वाटर यहाँ से हुआ उसको हम फर्दर भेज देते हैं टर्शरी ट्रीटमेंट के लिए। यहाँ से हमारा वेस्ट वाटर निकलेगा और उसमें हम आगे जो भी टर्शरी ट्रीटमेंट करना होगा उसके लिए उसको आगे भेज देंगे। तो ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस था हमारा Activated sludge process, दो तीन पॉइंट्स थे, इसको आप ध्यान रखिएगा। एक तो ये एरोबिक बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन है, दूसरा सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस है, तीसरा सेकेंडरी ट्रीटमेंट है। इसके अलावा इसके अगर यूनिट्स की बात की जाए तो aeration tank आएगा इसमें, सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक आएगा। फिर कुछ टर्म्स थे जैसे बायोमास क्या होता है, Activated Sludge क्या होता है, ये सारे टर्म्स आपको याद रखने हैं। इसका डिटेंशन पीरियड याद रखिएगा, Activated Sludge टैंक का या aeration tank का डिटेंशन पीरियड होता है चार से आठ घंटे, और जो सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक है उसका डिटेंशन पीरियड होता है डेढ़ से दो घंटे, राइट। तो इस लेक्चर में फ़िलहाल अभी इतना ही। अ, मेरा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं आपको बताऊंगी कि Activated Sludge process को जब हम डिज़ाइन करते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ों को हमें ध्यान में रखना होता है, मतलब design considerations of activated sludge plant. तब तक आप इसको एक बार रिवाइज ज़रूर से करें, कुछ टर्म्स हैं जो आपको याद रखने हैं, समझना ज़रूरी है। कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, मैं उसको ज़रूर सॉर्ट आउट करूँगी। Thank you so much for watching this video, take care.